कैसे हुई थी काफी की खोज और कहां होता है सबसे ज्यादा उत्पादन? शैतान की ड्रिंक। एक समय ऐसा भी था जब कॉफी को शैतान की पसंदीदा ड्रिंक कहा जाता था, लेकिन आज दुनिया भर के लोगों की पसंदीदा पेय बन गई है। कॉफी की खोज। रिपोर्ट्स के मुताबिक कॉफी की खोज इथियोपिया में नौवीं शताब्दी के दौरान हुई थी। काल्दी। कहा जाता है कि काल्दी नामक एक गडेरिया अपने भेड़ों को लेकर जंगलों में गया था। इस दौरान उसने देखा कि उसके भेड़ कुछ लाल रंग की बेरी खाकर कूद फांद कर रहे हैं। बेरी का स्वाद। काल्दी ने जब उन बेरी को चखा तो उसे भी शरीर में ऊर्जा महसूस हुई। इसके बाद उसने उन बेरीज को तोड़कर रख लिया और इसे लेकर साधुओं के मठ पहुंचा। आग में फेंक दिया कॉफी। हालांकि साधुओं ने इन बेरीज पर बहुत प्रतिक्रिया नहीं दी, लेकिन एक साधु ने इस बेरी को जलते हुए आग में फेंक दिया। कॉफी की सुगंध। आग में कॉफी के जलने से जो सुगंध वहां फैली, उसने सभी साधुओं का ध्यान आकर्षित किया। इसके बाद साधुओं ने इस बीन को निकालकर उसे कूटकर गर्म पानी में डाल दिया। कॉफी की हुई खोज। साधुओं ने जब कॉफी को पिया तो उन्हें भी ऊर्जा महसूस हुई और नींद थकान सब दूर हो गए। कुछ इस तरह से कॉफी की खोज हुई। कॉफी का उत्पादन। बता दें कि दुनिया भर में सबसे ज्यादा कॉफी का उत्पादन ब्राजील में होता है। कॉफी के उत्पादन के टॉप टेन की लिस्ट में वियतनाम, पेरू समेत भारत भी शामिल हैं।